तो आज हम बात करने वाले बहुत ही लक्जिरी हाउस की जासा कि आप यह प्लान देख रहे होंगे इसमें मैंने टेक्सर वगएरा का भी यूज किया है अगर में गेट की बात करें वो भी आप बहुत ही स्टाइल ही देख रहे होंगे पूरा प्रॉपर तरीके से डेजाइन म इसका कॉस्ट क्या लगेगा बनवाने में वह भी में बताऊंगा साथ पूरा इसको डाउनलोड कैसे करना है इसका साइज बगएरा साई डेटिल में डिसकस करूंगा सिर्फ बने इस वूड़ों में और मैं हूं पहुंचा कर आप देख रहे हैं अपना चैनल इसमाल हुष प्लान अगर आपने दोस्तों अभी तक इसमाल हुष प्लान को सब्काइब नहीं किया है लेटेशन अपडेट वूड़ों पाने के लिए तो आप हमारे चैनल को सब्काइब जरूर कर लें तो यहां पर आपको लगातार अपडेट वूड़ों मिलते हैं अगर आप पर आपको 50% पेमेंट एडवांस देना होता है तब ही आप बात करें आन्यता ना करें क्यूंग आपका भी टाइम बेस्ट होता हुटा और हमारा भी तो आपको इसका पिशेज ध्यान रखना है लेकिन आपको पेमेंट केवल हमीं को करना है जब आपको कि हमसे बात हो जाए तब ही आप पेमेंट करें अन्य व्यक्ति को आप पेमेंट बिल्कुल ना करें तो चलो जो आज का मॉडल उसे पूरे डिसकस कर लेते हैं मैं दिखा देता हूं आपको फ्रंट से देखने हैं मैं आपको ऐसा मिलेगा थ्री साइट के लोजट है यह में मीन डुर यह دोसों यहां पर बड़े से मोटे-मोठे सपीलर मैंने डो में दो बनाया है जो में डोर लगाया है यहां से आप अपनी पार्किंग घर पारियंग स्लूब है Ya mystic कार पार्किंग और यह गार्डेन एरिया पूरा है जैसे आफ स्लोप से अंदर आते हैं तो यह देखे में डॉठ आप इस टाइल अरिये आपकी कार पार्किंग के लिए स्पेस और इधर साइड में दूस्तों यह आपका गार्डेन है यह चारोतर रेहलिंग टैप के में ने डेटेल पूरा क्रेट किया है बाद बाकी जो 30 बाई साट प्लान था तो अब बसता आपका 30 बाई 40 फिट में तो 30 बाई 40 में मैंने ये पूरा डिजाइन किया है ये इसका में डोर जिससे इंट्री करेंगे ये आपका एक विंडो दिया है बताएंगे क्यों तो अभी ये जै से मैंने दिए बड़ा सा किचेन लगवा दस भाई 10 का उसी के बगल में दस भाई आठ का आपका एक के बड़ा सा लगजरी अगर हम बात करें इसको अगर विजाइन करवाएंगे तो आपका बातरूम है इसके बाद ये आप आ जाते गैल्डी के माद्देम्स हाल में तो मै पूरा आप ग्लासेश के माद्देम्स उपन कर सकें पूरा प्रफर तर्स के विंडिलेशन हो सके तो इसलिए विंड़ो और नहीं देख के पल हॉल टाइप का है आप यहां पर डाइनिंग हॉल के बड़ा सा क्रेड़ कर सकते हैं और यह आपका बड़ा सा बैड्डूम यह बड़ा सा डाइनिंग हॉल साथ में एक इसलिय्ट हवे दीश्य भила तो उल्हां से और शाया ना हसा थी कशन होसा इनध हो फूरा बात बातर हीए इसका सीच तो यह इश्यट्य यह आप ऑ जो देख रहेंगी सिलिक्सर आंग को पार्फ यह आ हो क्सition को अब एक स्टा मे उपर आते हैं तो वही रिमूब कर दिया एक बड़ा सा बालकनी यहां क्रेट कर दिया है बड़ा सा रेलिंग और यह डिजाइनिंग के पार्ट है यह टेक्सर मैंने यूज किया बड़ा सा एक विंडो तो यह पूरा फश्ट फ्लोर हो जाता है वही से रिसे यह बैड डूम यहां पर तीन बैट्डूम मिल जाते हैं लेटेंट बात किचिन फिलाली मैंने यहां से रिमूव कर दिया है अब हम बात करते हैं लाइस प्लूर की तो लाइस प्लूर आपको देखने को यह मिल रहा होगा चारो तरफ शारफट का बॉंड दे और यह जो स्टेर्स थी उसको यहां पर किचिन था बैट्रूम तो इसको कमाइंड कर दिया बड़ा सा बैट्रूम मना दिया से विंडो दे यह च्छत हो गया यह रेलिंग है ग्लास का यह टेक्स्टर आप पूरा देख पा रहे होंगे लकडी का टेक्स्टर है दोस्तों आप गर की फिनिशिंग करवाते तब यह सारी चीज़ी यूज होती पहले आपको इस टक्सर बनाना पड़ेगा फिनिशिंग के बाद आप टेक्स्टर वगएरा यूज कर पाते हैं तो यह पूरा तीस वाई साट में लग्जरी आहॉस प्लान फित कार पार्किंग फिर गार्डिन वगएरा मिल जाता है तो कमेंट करके जरूर किता है सासा वीडियो की लाइक से जरूर करें अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूर्श सकते हैं थैंक्स वाचिंग